मेदा भी विद्यार थी, नीट की परिख्या में अच्छे नंबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं, आइसोलेटेड घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाए, पुकता जानकारी आने पर दोसियों को कड़ी से कड़ी उनके उपर कारवाही की जा है, कि सम्मेदन चिल इशू पे या सारे चीजों को राजनितिक द्रिश्चे से देखा ना जाए, पहले से मैं सभी को आस्वस्त करना चाहता हूं, सरकार छात्रों की हीतों को सुरखित करने के लिए प्रतिबद्ध है, पारदर्शीता के साथ हम कोई समझोता नहीं करेंगे विद्धियार्थियों के हीत हमारी प्राथमिक्ता है, किशी भी किमत पर उसके साथ समझोता नहीं होगा नीट परिख्या की शमंद में हमें बिहार सरकार की और से हम लोग लगातार संपर्क में हैं और पाटना से हमारी पास कुछ जानकारी भी आ रही है आज भी कुछ अर्चा हुई है, उसकी डीटेल रिपोर्ट पाटना पुलीस उस घटना की तहत तक जा रही है, अनतर तक जा रही है उनके पास भी कुछ जानकारी आई है, इस सब आपकी सामने भी है और डीटेल रिपोर्ट जल्दी ही वो भारत सरकार को बेजेंगे प्राथमिक जानकारी के अनुसार कुछ एरर स्पेसिपिक रिजियन में सिमीत है मैं आपको विश्वास दिरना चाहता हूँ, पुक्ता जानकारी आने पर दोसियों को कड़ी से कड़ी उनके उपर कारवही की जाएगी इन्टिये हो या इन्टिये में कोई भी बड़ा विक्ति हो जो इसमें दोसिय पाये जाएगा इसके खिलाब सक्त कारवही की जाएगी इस पूरे प्रकरण में सर्वोज प्राथमिक्ता विद्यार्थियों की भविश्य को दी जाएगी मैं आपको यह भी शूचित करना चाहूंगा सरकार एक हाई लेभूल कमिटी गठन करने जा रही है जो इस बार प्रकरण में इन्टिये की सम्मद में मैंने पहले भी कहा हैं इन्टिये की सम्मद में कई विश्य समने लाया है एन्टिये की स्ट्रक्चर, एन्टिये की फंक्शनिंग, एक्जामिनेशन प्रोशेस, ट्रांस्परेंशी और डाटा, सिकुरिटी प्रोटोकल को और इंप्रूब करने के लिए उस उच्चास्तेरिया कमिटी से रेकॉमेंडेशन अपकीत रहेगी हम जीरो एरोर की परिक्ष्या की लिए प्रतिबद्ध है हमारी सरकार ने दो हजार चोविस में पहली बार पब्लिक एक्जामिनेशन प्रिविन्शन अफ उन्फियर मीन्स एक्ट को भी लाया है विद्यार्ति हमारी देश की भविश्य है मैं सभी से उन्रोद करता हूँ इस संबेदन से लिशू पे किसी भी तरह की अफवा पहलाने का कोशिश ना किया जाए या सारे चीजों को राजनितिक द्रिश्य से देखा ना जाए मित्रों फिर अंतम में मैं आपकी श्वयोग चाहता हूँ देश की इलाकों विद्यार क्योंकि जो ग्रामीन गरीब मेदा भी विद्यार थी नीट की परिख्या में अच्छे नमबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं आइसोलेटेड घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाए मैं फिर अस्वस्ट करता हूँ सरकार किसी भी गुनेगार को किसी भी सुधार के लिए हम तयार है किसी भी गुनेगार को हम छोड़ेंगे नहीं कड़ी से कड़ी कारवाई होगी कारवाई के लिए सारे पुक्ता प्रमान तत्य एक लीगाल अन लॉजिकल एंड की एक बारियता रहती है आवशकता रहती है इस पे सरकार गंभिरता से सारा विश्यों को लिया है मैं आप सभी का सुष्यों काम न करता हूँ